नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel पर। आज के वीडियो में हम बात करेंगे BSc Nursing के बारे में, तो हमारे साथ बने रहिए और जानिए विस्तार से। भारत में डॉक्टरों की संख्या से ज़्यादा नर्सों की संख्या पाई जाती है, जो कि डॉक्टर के सहायक के रूप में काम करते हैं। तो चलिए आज के इस पल में हम आपको बताते हैं कि यदि आपको नर्स बनना है तो उसके लिए आपको बारहवीं कक्षा करने के बाद किस कोर्स में ग्रेजुएशन करनी चाहिए, उसके लिए भारत में टॉप दस कॉलेज कौन से हैं और उनमें एडमिशन लेने के लिए एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, एडमिशन प्रोसेस और उस कोर्स को करने के बाद छात्रों की जॉब प्रोफाइल क्या होगी और Salary क्या होगी। Bachelor of science in nursing course क्या है? BSc nursing bachelor of science in nursing चार साल की अवधि के साथ एक अंडरग्रेजुएट डिग्री है, जिसमें कि छात्रों को मेडिकल ट्रीटमेंट से मानवता की सेवा करने के लिए तैयार करता है। BSc Nursing Course में न केवल लोगों का इलाज करना सिखाया जाता है, बल्कि एक नर्स का काम ज़रूरतमंदों के प्रति स्नेह, देखभाल जैसी सेवाओं को भी प्रदान करता है। BSc Nursing का कोर्स करने के लिए छात्रों को बारहवीं कक्षा में साइंस स्ट्रीम, केमिस्ट्री और बायोलॉजी जैसे विषयों में पास होना ज़रूरी है। भारत में नर्सिंग डिग्री के प्रकार। BSc Nursing बेसिक कोर्स चार साल, BSc Nursing पोस्ट बेसिक दो साल, एमएससी नर्सिंग दो साल, एम फिल एक वर्ष। BSc Nursing के बाद ये कोर्स कर सकते हैं: MSc in nursing, diploma in critical care nursing, diploma in nursing administration, diploma in cardiovascular thoracic nursing, MBA in hospital administration, MPH master of public health. BSc nursing के लिए एलिजिबिलिटी। BSc Nursing में आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों को कुछ निर्धारित पात्रता मानदंडों को पूरा करना होगा। हालांकि b.sc nursing की एलिजिबिलिटी एक संस्थान से दूसरे संस्थान में भिन्न होता है। उम्मीदवारों को फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में न्यूनतम 50 परसेंट के साथ कक्षा बारहवीं में पास होना चाहिए। बारहवीं कक्षा में अंग्रेजी भी अनिवार्य विषय है।
भारत में BSc Nursing course कराने वाले टॉप दस कॉलेज। एक अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान, नई दिल्ली। दो क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज, चेन्नई। तीन सशस्त्र बल मेडिकल कॉलेज, पुणे। चार मद्रास मेडिकल कॉलेज, चेन्नई। पाँच गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ विश्वविद्यालय, नई दिल्ली। छः श्री रामचंद्र विश्वविद्यालय, चेन्नई। सात तमिलनाडु एमजीआर विश्वविद्यालय, चेन्नई। आठ Government मेडिकल। नौ राजीव गांधी स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय, बेंगलोर। दस हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय, Shimla. BSc nursing salary. BSc nursing स्नातकों को औसतन तीन दशमलव दो लाख रुपए प्रति वर्ष का औसत वेतन पैकेज मिलता है। हालांकि सैलरी पैकेज या अस्पताल के उम्मीदवारों के अनुभव पर आधारित होता है। BSc Nursing के बाद करियर का मौका। सरकारी या निजी अस्पतालों, क्लिनिकों और अन्य स्वास्थ्य विभागों में क्लिनिकल नर्स, नर्सिंग कॉलेजों, प्रशिक्षण संस्थानों आदि में नर्स शिक्षक, अनुसंधान संस्थानों और स्वास्थ्य देखभाल कंपनियों में नर्स शोधकर्ता, अस्पतालों में नर्स प्रबंधक या प्रशासक। कंक्लूजन। इस वीडियो में हमने b.sc nursing के बाद क्या करें इस विषय पर चर्चा की है। यहाँ हमने BSc Nursing के बाद के अवेलेबल कोर्सेज के बारे में बात की है कि BSc Nursing के बाद आप कौन-कौन से कोर्स कर सकते हैं, और साथ ही हमने BSc Nursing के बाद के जॉब ऑप्शंस के बारे में भी बात की है। हम उम्मीद करते हैं कि यह लेख आपके लिए इंफॉर्मेटिव रहा होगा। इससे संबंधित कोई प्रश्न आदि हो तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।